तो आइए अब जानते हैं वे तरीके जिनको आजमाकर आप अभी तक काले हो चुके अंडर आर्म्स के कालेपन को दूर कर सकती हैं। आलू। आलू एक प्राकृतिक ब्लीचिंग एजेंट है। इससे बाकी ब्लीचिंग एजेंट की तरह त्वचा में इरिटेशन भी नहीं होती है। आलू का पतला टुकड़ा काटकर अंडर आर्म्स पर रगड़ने से वह चाहे तो इसका जूस निकालकर काले हिस्से पर 15 से 20 मिनट तक सूखने दें और फिर गुनगुने पानी से धो लें। खीरा। आलू की तरह ही खीरा भी प्राकृतिक ब्लीचिंग एजेंट है। यह आपकी त्वचा के रंग को हल्का करने में मदद करता है। खीरे का टुकड़ा या चाहे इसका जूस निकालकर आप इसे अपने अंडर आर्म्स पर लगा लें। बेहतर नतीजे के लिए इसे दिन में एक या दो बार करें। नींबू। यह एक प्राकृतिक ब्लीचिंग, एंटीबैक्टीरियल और एंटीसेप्टिक एजेंट है, इसलिए कई तरह के त्वचा से संबंधित रोगों में नींबू का उपयोग किया जाता है। नींबू का टुकड़ा काटकर अंडर आर्म्स पर रगड़ने व इसका जूस निकालकर भी प्रभावित हिस्से पर 15 से 20 मिनट लगाकर रख सकते हैं। आप नींबू के रस में थोड़ी सी चीनी भी छिड़क सकते हैं और फिर इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। ऐसा सप्ताह में 2-3 बार करें। नींबू आपकी त्वचा को सुखा देते हैं, इसलिए इसके प्रयोग के बाद त्वचा पर मॉइस्चराइजर लगाएं। बेकिंग सोडा। मृत काली त्वचा हटाने के लिए बेकिंग सोडा को पानी में मिलाकर पेस्ट बना लें और अंडर आर्म्स पर लगाएं। इसे सूखने के बाद अच्छी तरह से अंडर आर्म्स को रगड़ के साफ करें। इसे भी सप्ताह में 2-3 बार करें।